अस्सलाम अलेकुम रह्मतिल्लाहिव अबरकातु हूँ वेलकम टू मैं चानल माशालला हिदराबादी रेसिपिस में आज हम बनाएंगे तुरैं गोश इसके लिए मैं ली हूँ तुरैं एक किलो टमाटे पव किलो गोश आदा किलो प्यास चार से पांच जल्ली काट के रख सच्छी में आईल 3 टेबल स्पून हरी मीर्ची पांच से छे कोधिमीर हाफ कप अजर्ख लीशन 1 यंदा हाफ टीजपून नमक 1 टीश्पून मीर्ची 1 अवाफ टीजपून हल्दी हाफ टीजपून माई फुकर गरम होने के लिए रख दी थीए फूकर गरम होंगया अब मै प्यास अब हम इसको लाइट ब्राउन हमें तक तली में दिखें माशाल्ला हमारी प्यास लाइट ब्राउन हो गई अब हम इसमें पोश्काल दीने अब हम इसे अब्रक लेक्सन नमक दाली अब हम इसे खली मुछी दाली अब हम इसमें एक गिलास पानिस दाल के चार सिटी आने तक भकन लगा के रख देगे माशाला हमारा गोष्ट कर गया तेल भी आगया अब हम इसे दालेंगे तो राइगे अच्छे सब्लींगे तहीं अब हम इसमें आधी गिलास पानि धाल के अब हम इसमें आधी गिलास पानि धाल के अब भाट के रख दीगे सीर्डी नहें लगाना इसको लायता तो राइप पूरी गल जाती इसमें खारी मिल्ची दालेंगे अब हम इसमें खारी मिल्ची दालेंगे जखलिगए ऊच्छीए चनी की डाल को गला के रख लें यह अप्शनल है आप चाहिए दाल सकते ने तो ने लेकिन इससे टेस्ट अच्छा आता चनी की ज्यादा ने गलाना थोड़ा गला के इसको साबित साबित रहना दाल इसा गलाना अभी इसको भी दाल लेंगे हम मैं इसमें बड़ी मेथी भी दाल रहें आप चाहिए तो दाल सकते या स्किप भी कर सकते अब हम इसके दालेंगे चने की दाल आता मितको अच्छा से घीलाईं के जादा पकाना नी है स्कूल तो रहेंगे करिंगे तो बुक्ता मों पंडिया पुराएं तो और अबढ़ा पंडिया पुराएं करदे थाएं पितां आपकला होने के दूएं जाबते हैं कई अएधे फाओ देखिए माशा लाह कुपल्स पाहिए बनकर के दिखिए माशा अल्लाह हमारी तुरहें पनकर निशाज ल्याइब रिशंत सन्तना करना मत भूलिए बेला इकान को क्लिक करिए दुआ में खाया लगिए टेक केर ला पीस